Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज का नाश्ता जितना ही सिंपल है उतना ही टेस्टी, चटपटा और मज़ेदार है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर दो कच्चे आलू ले लेना है हमें, और उन कच्चे का आलू को बहुत अच्छी तरीके से धोकर यूज़ करना है क्योंकि हमें इसे छीलना नहीं है। तो बस अब इन कच्चे आलूओं को इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट करना है। अगर आप चाहें तो इससे भी छोटे पीसेस में इसको कट कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। तो अब इन आलूओं को रखेंगे हम साइड में, और यहाँ पर एक बाउल लिया है हमने, इसमें छोटी सी कटोरी के नाप से एक कटोरी सूजी ली है। तो इस सूजी के साथ ही इसी कटोरी से हम यहाँ पर पानी यूज़ करेंगे। तो ये पानी सादा है, अगर आप चाहें तो गर्म में भी यूज़ कर सकते हैं। बस अब इस सादे सूजी पानी में इस सूजी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम, और बस इस तरीके से मिक्स करते जाना है। जितना अच्छा तरीके से हम सूजी को मिक्स करेंगे उतना अच्छा हमारा नाश्ता बनेगा। तो बहुत अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे इस उसी कटोरी के नाप से ही छोटी कटोरी है, तो यहाँ पर इस कटोरी से हमने गेहूं का आटा लिया है। तो बस इसे ऐड करेंगे और थोड़ा मिक्स करेंगे। अब इसमें साथ में पानी डालेंगे ताकि आटे के साथ मिक्स हो जाए ये अच्छी तरीके से, गुठलियाँ ना बने। गेहूं के आटे की बहुत जल्दी गुठली बनती है फ्रेंड्स, तो इसलिए कि ये पानी के साथ मिलाते हुए इसे मिक्स करते जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा पानी और लगेगा हमें, तो बस इसे मिक्स कर लिया है हमने इस तरीके से आटे को। तो बहुत अच्छी तरीके से फेंटते हुए मिक्स करना है आटे को भी, जिससे हमारा नाश्ता हल्का फुल्का बने, क्योंकि हमने यहाँ पर सूजी का यूज़, ये दही का यूज़ नहीं किया है, सॉरी सूजी बोल रही हूँ मैं, तो दही का यूज़ नहीं किया है हमने, इसलिए बस पानी के साथ ही बहुत अच्छी तरीके से फेंटते हुए हमें इसे मिक्स करना है। अब यहाँ जो हमने कच्चे आलू को कट करके रखा है उसे ऐड करेंगे, और साथ ही में एक प्याज प्याज को हमने बारीक कट करके लिया है उसे भी डालेंगे। अगर आप इस रेसिपी में प्याज को स्किप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि आलू से भी ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। तो बस इसके साथ ही हमने यहाँ पर एक खड़ी मिर्च ली है लाल, कट करके इसे डालेंगे और कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आधा चम्मच जीरा पाउडर जीरा डालेंगे सॉरी, और इसके साथ ही यहाँ पर थोड़ा सा अजवाइन हमने ऐड किया है। अब डालेंगे इसमें स्वादानुसार नमक, साथ ही में आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो थोड़े से पानी की ज़रूरत हमें लगेगी तो यहाँ पे डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से फेंटते हुए मिक्स करते जाएंगे। तो ये बैटर बन चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दो चुटकी भर के खाने का सोडा, इसमें डाल लिया हमने और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो बस अब यहाँ पर हम गैस की ओर चलते हैं। तो गैस पे एक कढ़ाई रख ली है हमने छोटी, और इसमें एक चम्मच भर के तेल गर्म करना है। जैसे ये गर्म हो जाएगा वैसे इसमें सफ़ेद तिल हमने ऐड करे हैं नाश्ते को अच्छे लुक के लिए। और अब यहाँ पर कलची से दो से तीन कलची नाश्ते को डालना है और दो मिनट के लिए कवर करके इसे किसी प्लेट से रख लें।
और इसके बाद दो मिनट बाद निकाल कर दूसरी ओर इसे पलट लें। तो ये आसानी से पलट जाता है। इसी तरीके से दूसरी ओर भी सेकना है हमें। तो पहले ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा डाल लेंगे, आधा चम्मच लगभग, और इसे दो मिनट के लिए नीचे से सिकने देंगे। जैसे ये सिक जाएगा उसे दूसरी ओर भी पलटेंगे और इसी तरीके से अलट पलटते हुए क्रिस्पी होने तक इस नाश्ते को बनाएंगे और इसे निकालेंगे। तो बस इसी तरीके से मैं आपको दूसरा भी दिखा सक दिखा देती हूँ। कढ़ाई में हमें एक चम्मच तेल गर्म कर लेना है और इसमें सफ़ेद तिल थोड़े डालेंगे। कलची से नाश्ते को डालेंगे दो से तीन और बस इसे कवर करके दो मिनट रखेंगे। प्लेट के निकाल के नाश्ते को अच्छी तरीके से पलट लेंगे और इसे दूसरी ओर से भी सेकेंगे। थोड़ा तेल डालेंगे तो दो मिनट में ही नीचे तरीके से अच्छी तरह से सिक जाएगा। इसे अलट पलट कर दोनों तरफ से सेक लें और इसी तरीके से हमने सारे नाश्ते को बना लिया है फ्रेंड्स। मिनटों में बनने वाला ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा बनता है। सुबह और शाम अगर कभी भी आप इसे ट्राई कर सकते हैं। जल्दीबाजी में बनकर तैयार हो जाने वाला ये नाश्ता आपको कैसा लगा फ्रेंड्स मुझे कमेंट कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।